वेलकम, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्टडी विद मी में। मैं हूं आशीष शुक्ला और आज हम चर्चा करने वाले, जानने वाले वो मंत्र क्या है, वो स्ट्रेटजी क्या है जिससे कि हम जो ग्रुप डी की रेलवे में वैकेंसी आ रखी है उसमें अपनी सीट एक पक्की कर लें, आप खुद सिलेक्ट हो जाएं। तो उस चीज़ के लिए आज हम जानकारी करेंगे, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, आपको वो मंत्र बताऊँगा जिससे के द्वारा आप उस पद पर चलने के, उस रास्ते पर चलते हुए आप अपना जो टारगेट है उसे अचीव कर लें। आप ग्रुप डी रेलवे की जो वैकेंसी आ रखी है इन तिरसठ हज़ार पदों में एक पद आपका भी हो, तो बने रहिए। अगर आपको एक पद लेना मेरे साथ अंत तक वीडियो देखिए। और <clears throat> एक ज़रूरी सूचना, अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो without any you must subscribe my channel and also the bell icon button, जिससे क्या होगा कि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। कोई भी भर्ती आएगी, कोई भी नई चीज़ होगी, आपको तुरंत नोटिफाई हो जाए कि भाई फला वाला चीज़ की भर्ती आई, आप इसमें अप्लाई कर दो और उसी दिन से तैयारी शुरू कर दो, जिससे कि आपको श्योर शॉर्ट सिलेक्शन मिल सके और आपकी एक ज़िंदगी बेहतरीन ज़िंदगी हो सके। तो देखेंगे हम तिरसठ पदों की ये जो भर्ती आ रखी है, कंप्यूटर आधारित परीक्षा सत्रह सितंबर से शुरू हो सकती है। ठीक है, परीक्षा के शहर, तारीख <clears throat> और शिफ्ट की डिटेल्स सीबीटी शुरू होने से दस दिन पहले दी जाएगी, मतलब कि आपको करीब सात सितंबर से, आज के करीब सात दिन बाद से, सात दिन बाद से आपको एडमिट कार्ड आ जाएंगे आपके। आपको कहाँ एग्ज़ाम देना है जाके, किस डेट में देना है जाके, किस शिफ्ट में देना है जाके, आपको आज के सात दिन बाद से पता लगने लगेगा। और सत्रह सितंबर से तो आपके एग्ज़ाम है ही है। पदों के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, तो भाई इसमें जो टेस्ट होने वाला है वो सीबीटी होने वाला है, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। आपके सामने कंप्यूटर होगा, नब्बे मिनट का आपका टोटल जो है क्वेश्चन पेपर होगा, आपके टिक टिक काउंटडाउन चलेगा, नब्बे मिनट से शुरू होगा, फिर नवासी मिनट, फिर होगा <clears throat> अट्ठासी मिनट, ऐसे करके काउंटडाउन कम होते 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 साइड में आपको दिखता रहेगा। नब्बे मिनट आपके पूरे आपका एग्जाम हो जाएगा। तो इसके बारे में पहले कुछ महत्वपूर्ण चीज़ देख लेते हैं, फिर हम आपको स्ट्रेटजी, इसका मंत्र बताएंगे भाई क्या करें जिससे एक ही बार में आपका सिलेक्शन हो सके। तो देखेंगे परीक्षा सत्रह सितंबर से शुरू होगी, लगभग तिरसठ हज़ार पदों पर कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी, मतलब आपको कंप्यूटर के सामने बैठकर परीक्षा देनी है। तिरसठ हज़ार भर्तियों के लिए सत्तर सितंबर से शुरू होगी। परीक्षा से जुड़ी सारी जानकारी दस दिन पहले बताई जाएगी, मतलब <clears throat> सत्रह से दस दिन पहले, मतलब सात तारीख से आपको सारी चीज़ें बता दी जाएगी कब आपको एग्जाम देना है जाके इन सब चीज़ों में। परीक्षा दो चरणों में पूर्ण होगी। सीबीटी में निगेटिव मार्किंग तय की गई है, हर गलत उत्तर पर उम्मीदवार का एक तिहाई अंक काट लिया जाएगा। मतलब कि अगर सौ क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं तो उसमें भाई वन थर्ड की माइनस मार्किंग है। अगर कोई क्वेश्चन एक नंबर का है, अगर कोई क्वेश्चन एक नंबर का है, मान लीजिए एक नंबर का है, तो अगर आपने उसे गलत किया तो माइनस एक बटे तीन कर दिया जाएगा आपसे। ठीक है, तो इसलिए आप इस चीज़ पर ज़रूर ध्यान दें। मैं आपको बताऊंगा कि भैया ये कैसे करें, हम इसे हैंडल कैसे करें इस माइनस मार्किंग को, जिससे कि आपको कम से कम उत्तर गलत हो, ज़्यादा से ज़्यादा सही हो सकें और आप अपनी सीट सिक्योर कर पाएँ। पहले इसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं, तभी आपसे <clears throat> जो मैं डिस्कस करूंगा वो चीज़ आप समझ पाएंगे कि ऐसा ज़रूरी क्यों है, मैंने ऐसा क्यों बताया। तो देखेंगे <clears throat> तीन चरणों में ये पेपर होने वाला है। पहले तो कंप्यूटर बेस्ड यही सीबीटी अपना है, फिर इसके बाद हमारी भौतिक क्षमता परीक्षण है पीटी के लिए, पुरुष उम्मीदवार के लिए, महिला उम्मीदवार के लिए इतना। क्या करना है, एक बार में इतने किलो वजन लेकर इतने मीटर की दूरी दो मिनट में कवर करनी होगी, चार मिनट पंद्रह सेकंड में इतने मीटर की दूरी पूरी करनी है। पुरुषों को ये करना है, महिलाओं को इतना करना है। पहला तो हमारा हो गया सीबीटी वाला, सेकंड हो गया हमारा फिजिकल चेक किया जाएगा, तीसरे के बाद दस, जो तीसरे नंबर पर वो दस्तावेज सत्यापन, आपके जो <clears throat> मार्कशीट वगैरह हैं ये डॉक्यूमेंट सारे आपके सत्यापित किए जाएँ कि कहीं आप फर्जी तो नहीं, कहीं आपने आपके साथ कहीं कुछ तो नहीं हो गया, आपने गलत वैकेंसी में अप्लाई तो नहीं कर दिया, आप इसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, ये सारी चीज़ें दस्तावेज सत्यापन में देख ली जाएंगी। फिर इसके बाद बात आती है हमारे <clears throat> जो क्वेश्चन पेपर होगा, जो हमारा सीबीटी होगा, उसका क्या टाइमिंग होगी, कैसे क्वेश्चन आएंगे, कितने मिनट का ड्यूरेशन रहेगा, इन सब चीज़ों के बारे में देख लेते हैं। तो मैथ्स में आपसे 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में 30 क्वेश्चन आएंगे और जनरल साइंस में 25 क्वेश्चन और इसके बाद जनरल अवेयरनेस में 20 क्वेश्चन। टोटल मिला के आपके क्वेश्चन कितने हो गए, 100 क्वेश्चन हो गए। आपके पास टाइम कितना मिला, 90 मिनट 100 क्वेश्चन। कहने का मतलब एक मिनट से भी कम क्वेश्चन आप <clears throat> एक मिनट से भी कम आपको एक क्वेश्चन में देना, क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है, 100 क्वेश्चन है, मिनट आपके पास 90 है, तो इसका मतलब आपको बहुत जल्दी करनी है, एक मिनट से भी कम टाइम लेना है <clears throat> एक क्वेश्चन को करने में। बात समझे बच्चों। अब देखो इसमें स्ट्रेटजी क्या हो सकती है। जो मंत्र है वो मूल मंत्र क्या है कि भाई ये सीबीटी एग्जाम है। सबसे पहली बात तो ये, अगर आपने कभी कंप्यूटर पर कोई एग्जाम नहीं दिया है, कभी आपने कंप्यूटर हैंडल नहीं किया है, तो अभी आपके सत्रह दिन, सत्रह तारीख होने में अभी कम से कम सत्रह दिन शेष हैं। तो इसका मतलब अगर आप बीच में भी मेरा वीडियो देख रहे हैं तो नीड नॉट टू वरी। आप क्या करिए, आप पास वाले में इंटरनेट कैफे पे जाइए जहाँ कंप्यूटर की शॉप हो, वहाँ थोड़ा बहुत जाके, अगर आप कंप्यूटर क्लास नहीं ले सकते हैं तो भाई दस रुपये दे के घंटे भर सीखिए कंप्यूटर, बैठिए उस पर। ऑनलाइन कई तरह के आजकल कंप्यूटर के एग्जाम पड़े हैं, आप उन एग्जाम्स को दीजिए। ऑनलाइन <clears throat> एग्जाम्स कई सारे होते हैं, मॉक टेस्ट होते हैं, आप मॉक टेस्ट को दे दीजिए। नहीं तो बैठकर आप कम से कम माउस के बारे में, विंडो कैसे खुलती है बंद होती है, इन चीज़ों के बारे में बेसिक बेसिक जानकारी और कंप्यूटर थोड़ा हैंडल करने लग जाइए, हैंडी हो जाए। जैसे मोबाइल है, आपको पता है खट यहाँ से पावर ऑफ, यहाँ से सारे मेन्यू खुल जाएंगे और यहाँ से यूट्यूब खुल जाएगा, आपको हर चीज़ पता है मोबाइल का। <coughs> ऐसे ही अगर आपको कंप्यूटर के बारे में सारा पता होगा तो आप जब एग्ज़ाम देंगे तो आपको <coughs> सहूलियत होगी, आप अच्छे से एग्ज़ाम दे पाएंगे। ठीक बच्चों, तो ये बात रही हमारे सीबीटी एग्ज़ाम की। ठीक है, तो इस तरह हम सीबीटी एग्ज़ाम अपना दे लेंगे। तो इससे पहले क्या है कि आपको जाके कंप्यूटर पे अपनी प्रैक्टिस करनी है। और जो एक्सपेक्टेड हमारा जो कट ऑफ है 2018, ये जो हमारी वैकेंसी है 2018 की जो वैकेंसी आ रखी है, मतलब कि रेलवे ग्रुप डी की, इसमें कितना जाने वाला है, मतलब कि कट ऑफ लगभग एक्सपेक्टेड कट ऑफ हमारा कितना होने वाला है। तो देखते हैं, <clears throat> अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो भाई लगभग बहत्तर पॉइंट थ्री थ्री परसेंट, मतलब कि आपको अगर सौ क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन सौ नंबर के हैं, तो भैया आपको क्या करना है, बहत्तर नंबर लेके आने हैं। ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मतलब कि आपको एक अच्छी तैयारी करनी है। और इसका मतलब क्या हुआ कि आपको भाई जो आपके क्वेश्चंस आएंगे, जो सौ क्वेश्चंस आएंगे, इसमें आपको क्या करना है, तुक्के नहीं मारने हैं। तुक्के मारने से क्या होता है, अगर एक भी गलत हो गया तो आपको तीन <clears throat> तीन जो आपने सही किए ना उनमें इफेक्ट डाल देगा जाके। मतलब तीन में से <clears throat> एक अगर आपने सही किया और तीन गलत कर दिए, मतलब आपको वो क्वेश्चन चारों के चारों बर्बाद हो गए। ठीक है, तो आपको करना क्या है कि आपको जितने आते हैं सही सही आते हैं आप उतने कीजिए बस, और आपको तुक्के मारने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं। ये यूपी पुलिस या किसी और का एग्जाम नहीं है कि आप तुक्के मार दो, इसमें कोई माइनस मार्किंग नहीं है और आपका काम चल जाएगा। <clears throat> कई सारे लोग ये भी बताते हैं कि भाई ए ए करके सब में तुक्का मार दो, कहीं ना कहीं तो कुछ सही हो जाएंगे, बी बी करके तुक्का मार दो। ये भाई ये मनगढ़ंत कहानियाँ हैं और इनसे कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। अगर आपने सोच समझ के अगर सही किया है तो आ, आपका उत्तर में सही आएगा और आपको उसके पूरे मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने तुक्का मारा है तो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आपके गलत होंगे और वो आपकी पूरी मार्किंग बिगाड़ के रख देंगे। और इसमें क्या होता है, <clears throat> कम से कम तुक्का मारने में थोड़ा बहुत तो आप क्वेश्चन देखते ही हैं, उसका आंसर पढ़ते हैं, तो आपका टाइम वेस्ट भी होता है। अगर आपको नहीं आता तो लीव इट, उसे छोड़िए, आगे बढ़िए, जो आता बस उसे करिए। अब हम बात कर लेते हैं, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ये चीज़ देख रहे होंगे आप <coughs> कि आपको कौन सा पहले करना चाहिए। मैथ्स में हम ध्यान दें ज़्यादा, जनरल रीजनिंग इंटेलिजेंस में ध्यान दें, या जनरल साइंस में, या जनरल अवेयरनेस में। तो देखो भैया आपके पास टाइम है, नब्बे मिनट क्वेश्चन है सौ, मतलब आपको एक मिनट से कम टाइम में आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो क्या कहने का मतलब है कि जनरल अवेयरनेस पे आप ज़्यादा ध्यान दीजिए। अभी सत्रह दिन है, आप करंट अफेयर्स जो चल रहे हो पिछले छः महीनों के, आप सारे करंट अफेयर्स आपको हर चीज़ फैक्ट एंड फिगर्स में आपको पता होना चाहिए। और एक बात और, ज़्यादा गहराई में बातें जानने की ज़रूरत नहीं है। अभी जो हमारे <clears throat> रिसेंट में फीफा वर्ल्ड कप हुआ था तो नंबर वन पे कौन टीम रही, नंबर टू पे कौन टीम रही, और उससे related golden boot, golden bat, ये पुरस्कार किस में दिए जाते हैं। तो आपको ऊपर ऊपर की चीज़, उथली उथली चीज़ जाननी है, आपको गहराई में जाके जानने की ज़रूरत नहीं कि भैया जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था उसमें सबसे ज़्यादा गोल किसने दागे थे, इतने अंदर के क्वेश्चन नहीं आने वाले। फीफा वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था, रूस में हुआ था, ये आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम है, एकदम कोई I S P C S का एग्जाम नहीं कि आपको तहे एकदम तहे पे तहे खोलता चला जाए, आपको ऊपर ऊपर से सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो आपको करना क्या है कि आप अगर <clears throat> मैथ्स आपकी स्ट्रांग है तो अच्छी बात है, अगर इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, इन तीनों में अच्छी कमांड कर सकते हैं, क्योंकि इनमें टाइम टेकिंग कम होता है। आपको थोड़े से समय में आपको क्वेश्चन पता लग जाते हैं, आपको आंसर पता लग, आपको आता है तो टिक, नहीं आता तो आगे बढ़ो।
तो ये आपके कम टाइम टेकिंग है, इन पे आप ज़्यादा फोकस करिए और आप तुरंत एक ही आंख देखा जैसे आपने क्वेश्चन से, वैसे ही एकदम आपको उत्तर पता लग जाएगा, आप आगे बढ़ जाएंगे। तो आपने अभी तक अगर तैयारी की है मैथमेटिक्स की, आप थोड़ा ध्यान भी दे लो इन तरफ, ये जो जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स है और जो जनरल साइंस, इस पर ध्यान दे लो और रीजनिंग पे ध्यान दे लो, क्योंकि ये तीनों जो है ना <clears throat> आपके स्कोर को तुरंत हाई अप करती, तुरंत बढ़ा देती। मैथमेटिक्स में तो कई बार स्लो, कई बार क्वेश्चन फंस गया तो आप पता लटके रहे उसमें, लेकिन मैथ्स आती है बाद में आपको काम देगी। पहले आप शुरुआत करिए, जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स करिए, फिर जनरल साइंस करिए, फिर रीजनिंग करिए, फिर आप मैथ कर सकते हैं। टाइम बचे तो मैथ करिए, पहले इन तीनों में पूरा ध्यान दीजिए और स्कोरिंग यही सबसे ज़्यादा है। मैथ्स तो आपकी मेरिट बनाने में काम आएगी, अगर मैथ आपको आती है तो लास्ट में करिए और <clears throat> पूरा अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि बाकी आप तीन कर लेंगे तो तीन से आपको टाइम बचेगा, क्योंकि जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है। फीफा वर्ल्ड कप ने सेकंड पोजीशन पे कौन रहा था फीफा वर्ल्ड कप, आपने टिक मारा, खट से आगे बढ़ गए। मैथ्स में क्या आएगा कि इसने इतने दिन में इतना काम किया, दूसरे ने इतने दिन काम किया, तो दोनों जोड़ के बताओ, तो आपको कम से कम एक जगह रफ वर्क करना पड़ेगा, आपको टाइम लगेगा। तो आप पहले इन तीनों को कर ले, करंट अफेयर्स, जनरल साइंस और जनरल इंटेलिजेंस, फिर आप जाके मैथमेटिक्स पे आ जाइए और आप <clears throat> सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि भाई कट ऑफ मार्क्स हाईएस्ट जाने वाला है। इतना सारा <clears throat> करीब करीब ये समझिए ढाई करोड़ बच्चों ने फॉर्म भरे हैं, ढाई करोड़। आप समझ सकते हैं कि कितने ज़्यादा फॉर्म पड़े हैं इसके लिए और कितनी ज़्यादा मारी मारी होने, और वैकेंसी भी खैर अच्छी है। तो भाई अगर आप अच्छे से एग्जाम देंगे, स्ट्रेटजी बना के देंगे, तभी आप इस एग्जाम में सक्सेसफुल हो जाएंगे, ग्रुप डी के एग्जाम में सक्सेसफुल हो पाएंगे। और मैंने आपको स्ट्रेटजी बता दी कि भाई आपको क्या करना है, कौन कौन सब्जेक्ट पर ज़्यादा ध्यान देना, क्योंकि दिन कम ही बचे हैं, और पढ़ना कितने लेवल तक है, आपको गहराई में नहीं जाना है, आपको सिर्फ ऊपर ऊपर से चीज़ें सारी देखनी है, मोटी मोटी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी इस एग्ज़ाम में। तो <clears throat> यही हम इस एग्ज़ाम का मंत्र है कि कैसे हम अपनी स्ट्रेटजी बताएं। तो मैंने आपको स्ट्रेटजी बता दी है। अब आपको सिर्फ सत्रह दिन बचे हैं, आपको इसमें मेहनत करनी है, आपको जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर्स सारे देखने, पिछले छः महीनों के सारे के सारे कोई नहीं छूटे, और छः महीने से पहले के आप ऊपर ऊपर से देख सकते हैं। जनरल साइंस के बारे में जो हमारी सिक्स सेवन एट्थ में ये जनरल साइंस चलती है, इसके बारे में मोटी मोटी जानकारी आपको होनी चाहिए। जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग आपको आनी चाहिए, और मैथ्स आपकी स्कोरिंग बाद में बढ़ा देगी। <clears throat> तो आप इस तरह आपकी नैया पार हो जाएगी, आप ग्रुप डी में अपनी नौकरी सिक्योर कर पाएंगे। तो बच्चों अपने इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ ये स्ट्रेटजी आपको पसंद आई होगी और इस पर आप काम करेंगे जिससे कि आपको श्योर शॉट सक्सेस मिल सके, आप भी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो सकें, सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो सकें और लुत्फ उठा सकें एक अच्छी ज़िंदगी का। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए वैकेंसी के साथ में, किसी नए टॉपिक के बाद। तब तक के लिए वंदे मातरम।